B.A 3rd year Home Science students and M A M S C Food and Nutrition students. आज हम लोग जो topic पढ़ने जा रहे हैं वो Nutritional Risk for Lactating Mothers है। Nutritional Risk का मतलब यह, अभी तक हम लोग जो पिछले क्लासेस में हम लोगों ने पढ़ा कि कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता जो लैक्टेटिंग मदर्स होती है उनको होती है, कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स उनको प्रतिदिन लेने चाहिए। लेकिन अभी भी कुछ न्यूट्रिएंट्स जैसे बी कॉम्प्लेक्स यानी thiamine, riboflavin, niacin, folic acid, हम्म, और इसके अलावा विटामिन सी और फ्लूइड की रिक्वायरमेंट के बारे में अभी मुझे बताना बाकी रह गया है। जो उसके पहले हम लोग ये जान लें कि Nutritional Risk कौन से होते हैं। मतलब जब लैक्टेटिंग माँ को न्यूट्रिएंट्स दिए जाते हैं फिर भी वो न्यूट्रिएंट्स उसकी बॉडी में काम नहीं आ पाते, उसकी वजह क्या होती है। The lactating women is likely to be at nutritional risk if, कई पॉइंट्स हैं, जैसे सबसे इम्पॉर्टेंट पहला पॉइंट आप समझें, she is under weight, she is under weight भी है, अंडर एज भी है, हैं? तो अंडर वेट की बात हम लोग बाद में समझेंगे, पहले समझें कि she is under 17 years of age यानी टीन एज प्रेगनेंसी है, हैं? जैसे ही एडोलसेंट फेज में वो थी तभी वो प्रेग्नेंट हो गई, तो पहले तो उसके अपने ही शरीर में न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो स्टोर नहीं हुए हैं, और कई न्यूट्रिएंट्स ऐसे होते हैं जो माँ की बॉडी में स्टोर होते हैं और वही मिल्क के प्रोडक्शन में लैक्टेशन फेज़ में माँ के ब्रेस्ट में आ जाते हैं, हम्म, बॉडी में से निकल कर मिल्क के प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। शी इज़ इकोनॉमिकली डिराइव्ड, अगर वो इकोनॉमिकली बहुत साउंड पोजीशन में नहीं है, बहुत गरीब है और, अ, भरपूर पेट भर के भोजन भी नहीं प्राप्त कर पा रही है, तो ऐसी माँ के शरीर में प्रेगनेंसी के दौरान भी उसे सही ढंग का भोजन प्राप्त नहीं हुआ है और सभी न्यूट्रिएंट्स जो उसके शरीर में उस समय स्टोर होने चाहिए थे वो नहीं हो पाए हैं, जिसके कारण माँ लैक्टेशन फेज़ में न्यूट्रिशन को पूरी तरह से न्यूट्रिशन की जो रिक्वायरमेंट है उसको यूटिलाइज बॉडी में नहीं कर पाती या पूरी तरह से वो डिपिसिट रह जाती है, उसकी बॉडी उससे, अ, उसके लिए एक रिस्क बन जाती है। Her usual diet is nutritionally restrictive और इंक्लूड्स अनसराउंड न्यूट्रिशन प्रैक्टिसेस। बेटा uh, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये भी होती है कि जब डाइट में रिस्ट्रिक्शंस हों, न्यूट्रिशनली रिस्ट्रिक्टेड डाइट अगर वो लेती है, फॉर एग्जांपल यदि कोई लेडी का वेट बहुत ज़्यादा होता है तो वो नमक नहीं खाएगी, चीनी नहीं खाएगी, आलू नहीं खाना है, चावल नहीं खाना है, कई सारी चीज़ों को वो अपने आप ही रिस्ट्रिक्ट कर देती है कि मेरा वेट बढ़ रहा है, डाइटिंग का कॉन्सेप्ट ले आती है कि हमें ये नहीं खाना वो नहीं खाना। लेकिन लैक्टेशन फेज़ में ये काम बिल्कुल नहीं करना चाहिए, नहीं तो ये Nutritional Risk को उस दौरान चार गुना बढ़ा देता है। And includes un you unsound nutrition practices. यही कारण है कि वो जब न्यूट्रिशनली रिस्ट्रिक्टिव डाइट लेती हैं तो उसकी जो न्यूट्रिशनल प्रैक्टिसेस होती हैं वो भी अनसराउंड होती हैं, मतलब वो हेल्दी न्यूट्रिशनल प्रैक्टिसेस नहीं होती। She is an a modified diet for chronic systemic diseases. कई क्रॉनिक डिजीजेस बेटा ऐसी होती है, मॉडिफाइड डाइट मतलब जो सामान्य आहार है उस आहार को जब परिवर्तित कर दिया जाता है तो वो आहार मॉडिफाइड डाइट कहलाता है। जैसे नॉर्मल डाइट रोज़ का रूटीन दाल चावल रोटी सब्जी ये सब खाना है, सभी तरह की वेजिटेबल्स को कच्चे रूप में, सलाद के रूप में और कई तरह से हम खाते हैं। लेकिन जब कोई क्रॉनिक डिजीज़ होती है, सलाद इसलिए मैंने बोला है क्योंकि नॉर्मली हम सलाद को एक हेल्दी हेल्दी बॉडी को आराम से सलाद दिया जा सकता है, लेकिन कुछ ऐसी क्रॉनिक डिसऑर्डर्स फॉर एग्जांपल जैसे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट से संबंधित प्रॉब्लम, किसी को क्रॉनिक डायरिया रह रहा है, डिसेंट्री रह रही है, तो जो रॉ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के सैलेड्स बन रहे हैं वो उनको बिल्कुल आहार में नहीं देना है। ये मॉडिफाइड डाइट है, अगर हम देते हैं तो उसका उन्हें नुकसान होता है। लेकिन लैक्टेशन के लिए इन चीज़ों की अत्यंत आवश्यकता है ताकि उन्हें सारे न्यूट्रिएंट्स एक Lactating Mother को उनके द्वारा अच्छी मात्रा में प्राप्त हो सकें। जैसे विटामिन ए है, बी कॉम्प्लेक्स सारे हैं और विटामिन सी है, फाइबर्स हैं, ये सब उन्हें मिल सकते हैं। लेकिन क्रॉनिक डिजीज़ का मतलब वो डिजीज़ जो कि एक लंबे समय तक लगातार चलती रहे, इसमें chronic ulcerative, chronic ulcer, ulcer की कंडीशन हो सकती है, पेप्टिक अल्सर हो सकता है, हम्म, गैस्ट्रिक अल्सर हो सकता है। तो किसी को क्रॉनिक पाइल्स की बीमारी है तब भी उसे मॉडिफाइड डाइट लेनी होती है, यानी ब्लैंड डाइट पे रहना होता है, एकदम उबला हुआ खाना खाना होता है। लेकिन वो खाना भी हेल्दी होना चाहिए ताकि उस समय लैक्टेशन फेज़ में माँ का Nutritional Risk बढ़ने ना पाए। अभी मैंने वेट अंडर वेट की बात की थी, तो अंडर वेट बहुत सारी महिलाएँ, हमारी इंडियन मदर्स जो होती हैं वो काफ़ी हद तक जो रूरल कम्युनिटीज़ में हैं, जो पुअर कम्युनिटीज़ में हैं, वहाँ पर जो इकोनॉमिकली बहुत ही वीक कम्युनिटी की हैं, वहाँ ज़्यादातर महिलाओं का अंडर वेट होती हैं। तो her weight is less than 85% of an ideal weight. जब आइडियल वेट से एक औरत का वज़न, Lactating Mother का वज़न 85% कम हो, आइडियल वेट का मतलब ये कि हम सब का एक आइडियल वेट होता है और सबके हाइट के हिसाब से उसका वेट निश्चित है। इसके लिए स्टैंडर्ड्स पहले से डिसाइड किए गए हैं और हर समय रिसर्चेस करके स्टैंडर्ड मॉडिफाई होते रहते हैं। हमारी जो हाइट होती है उसके अकॉर्डिंग हमारा वेट होना चाहिए। जैसे किसी लेडी की हाइट फाइव फीट जो फोर इंच है, five feet four inch height पे उसका वज़न फिफ्टी फाइव के जी होना चाहिए। लेकिन यदि वो इतनी हाइट की है और उसका वज़न बहुत कम है, 85% उसका वज़न नॉर्मल वज़न से, आइडियल वेट से कम हो रहा है, तो ऐसी माँ के शरीर में जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो तो बिल्कुल ही जमा नहीं हो पाएँगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट है जो उसकी मसल्स के नीचे एडिपोज टिश्यूज़ में जो फैट जमा होता है, ख़ासतौर से फैट, फैट मिल्क के प्रोडक्शन में माँ के जब मिल्क की सिंथेसिस माँ की बॉडी में हो रही होती है उस समय ये एडिपोज टिश्यूज से मैंने पिछले क्लासेस में भी बताया है कि ये फैट निकल कर माँ के मिल्क के प्रोडक्शन में आ जाता है। माँ ऑलरेडी वीक है तो ऐसी माँ 85% आइडियल वेट से भी कम है तो उसके शरीर में तो मसल मास होगा ही नहीं, यानी उसके एडिपोज टिश्यूज़ में फ़ैट का जमाव ही नहीं होगा तो मिल्क में भी नहीं आ पाएगा। फिर मिल्क में जो मिल्क की क्वालिटी एंड क्वांटिटी है दोनों अफेक्टेड हो जाएगी। She has multiple gestation. Multiple gestation उसे कहते हैं जब एक औरत ने कई बच्चों को जन्म दिया हो, तो एक लेडी, एक माँ जब कई बच्चों को जन्म देती है तो माँ का शरीर खोखला हो जाता है। एक ही बच्चे को बनाने में उसके शरीर में जो भी न्यूट्रिएंट्स स्टोर होते हैं वो सारे न्यूट्रिएंट्स माँ के मिल्क के प्रोडक्शन में आ जाते हैं। अब ऐसी कंडीशन में जब एक माँ ने तीन चार बच्चों को जन्म दिया है तो माँ का शरीर अगर पूरी तरह से हेल्दी न्यूट्रिशन लेके तैयार नहीं हुआ है दोबारा की प्रेगनेंसी को कंसीव करने के लिए, तो निश्चित रूप से उसके शरीर में सभी न्यूट्रिएंट्स की कमी पाई जाएगी और ऐसी माँ लैक्टेशन फेज़ में न्यूट्रिशनली रिस्क कंडीशन में आ जाती है। She has had poor weight gain during pregnancy. यदि गर्भावस्था के दौरान एक औरत ने बहुत कम वज़न गेन किया है, एक नॉर्मल नॉर्मल जो प्रेग्नेंट लेडी होती है उसका वज़न पूरे नौ महीने नौ दिन में दस से बारह किलोग्राम बढ़ना चाहिए। यदि इतना वेट बढ़ता है तो माँ भी स्वस्थ रहती है और स्वस्थ बच्चे को जन्म देती है। लेकिन हमारे यहाँ ज़्यादातर महिलाएँ पाँच से छः किलो वज़न ही गेन कर पाती हैं। अब ऐसे में उनका फीटस भी डेवलप हुआ और उनका अपना वज़न कुछ भी नहीं बढ़ पाया और कोई न्यूट्रिएंट्स उनकी बॉडी में स्टोर नहीं हो पाए, जिसकी वजह से मिल्क के प्रोडक्शन पे लैक्टेशन फेज़ में बहुत असर पड़ता है और माँ के दूध में उन सभी पोषक तत्वों की कमी हो जाती है और माँ के शरीर में भी न्यूट्रिएंट्स कम रह जाते हैं। She has had rapid weight loss while breast feeding. कई माताएँ जब बच्चों को अपना दूध पिलाती हैं, उस दौरान उनका वज़न यदि लगातार गिरता जा रहा है, कम होता जा रहा है, तो इस पे बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि ये भी Nutritional Risk का लैक्टेशन फेज़ में एक कॉज बनता है। अब वेट क्यों लॉस हो रहा है, तो माँ को अपनी डाइट को प्रॉपर करना होगा, एडिक्वेट करना होगा, बहुत बैलेंस डाइट लेनी होगी, बहुत हेल्दी डाइट लेनी होगी, जिससे उसका वज़न जो कम होता जा रहा है, पहली चीज़ तो उसको दिखवाए, हम्म, डॉक्टरी जांच करवाए, पूरा जो पैथोलॉजिकल टेस्ट हैं, मतलब ब्लड, यूरिन, स्टूल कि किसी प्रकार का कहीं इन्फेक्शन तो नहीं है। यदि यूट्रस में प्रेगनेंट डिलीवरी के टाइम कोई इन्फेक्शन रह जाता है तो उसकी वजह से भी एक लेडी हमेशा यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन से अफेक्टेड रहती है, उसे फीवर भी रहता है और लगातार उसका वेट लॉस होता जाता है। तो इस चीज़ को तुरंत पहले डॉक्टर को दिखाकर एडवाइस लेनी चाहिए। डायग्नोज करना बहुत ज़रूरी है कि माँ का वज़न ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान कम क्यों हो रहा है। माँ का वज़न ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान अगर कम लगातार होता जाता है तो निश्चित रूप से उन्हें अन्य जांचों की, उसकी जांच पड़ताल होने की अत्यंत आवश्यकता है तथा ताकि माँ को सही ढंग का इलाज मिल सके और न्यूट्रिशनल जो रिस्क है लैक्टेशन मदर लैक्टेशन फेज़ का वो कम हो सके।
She is pregnant while breast feeding. अब कई माताएँ ब्रेस्ट फीड करा रही हैं, इधर तो डिलीवरी हुई, ब्रेस्ट फीडिंग हुई और तुरंत फिर कंसीव भी कर गई। इससे बहुत बुरा असर एक तो फीटस के ऊपर पड़ा, माँ की हेल्थ पे पड़ा और रिस्क चार गुना बढ़ गया। तो सबसे पहली चीज़ तो जब वो फीड करा रही हों तो उन्हें कोई ना कोई कॉन्ट्रासेप्टिव या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए, फैमिली प्लानिंग के मेथड्स को अडॉप्ट करना चाहिए ताकि वो कंसीव ना करने पाए, है ना। She is pregnant while breast feeding, तो फीडिंग कराते समय उन्हें प्रेग्नेंट होने की इस समय बहुत प्रिकॉशंस लेना है। अगर ऐसा नहीं करती तो लैक्टेशन के फेज़ में उनका Nutritional Risk चार गुना बढ़ जाता है। She has a history of an eating disorder. यदि जो Lactating Mother हैं उनके ईटिंग डिसऑर्डर्स की उनके अंदर हिस्ट्री है। ईटिंग डिसऑर्डर्स की हिस्ट्री का मतलब उनका कोई समय नहीं है खाने का, हम्म, और कभी भी वो ढंग से चार मील जो लेनी चाहिए, जैसे ब्रेकफास्ट मस्ट होता है और बहुत अर्ली ब्रेकफास्ट करना चाहिए। हमारे यहाँ धार्मिक महिलाएँ हैं, पूजा पाठ नहीं हुआ एक बजे तक वो कुछ मुँह में डालेंगी नहीं क्योंकि उन्होंने कुछ भी पूजा नहीं की है और जब तक पूजा नहीं करेंगी तब तक अन्न नहीं ग्रहण करेंगी। ये सब जो उनकी हिस्ट्री रही है या जो प्रेजेंट टाइम में कर रही हैं, ये सब ईटिंग डिसऑर्डर्स को पैदा करती हैं। फिर उस ब्रेकफास्ट के टाइम उन्हें भूख तो लगी लेकिन उन्होंने भूख को मार दिया, हम्म, तो उस समय उनको निश्चित खाना चाहिए। फिर हमारे यहाँ फास्टिंग का कल्चर है, बहुत ज़्यादा फास्ट रहती हैं, हम्म, और ज़रा सा किसी से थोड़ी सी भी आ, मतलब नोक चोक हो गई घर में तो वो खाना ही छोड़ देंगी। तो इससे ईटिंग डिसऑर्डर्स डेवलप होते हैं जो खाने के संबंध में जो चीज़ें खाने को लेकर होती हैं कि खाने को लेकर कभी भी आ, किसी भी प्रकार, मतलब ईटिंग डिसऑर्डर्स का मतलब ये है कि उनको खाना खाने से अगर वो लंबा गैप कर देती हैं तो अल्सर की कंडीशन हो जाती है। ईटिंग डिसऑर्डर का मतलब ये है फिर खाना पचता नहीं है, अपच हो जाएगी, अल्सर हो जाएगा, गैस्ट्रिक अल्सर रहेगा, हम्म, घाव हो जाते हैं आंतों में और पेट में, हैं, ड्यूोडेनल अल्सर हो जाता है। तो ये सब तो नहीं है, इसकी पूरी जांच कर लेनी चाहिए ताकि Nutritional Risk Lactating Mothers का ना बढ़ने पाए। तो आज मैंने स्टूडेंट्स आपको समझाया है Nutritional Risk for Lactating Mothers कि माँ के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि Nutritional Risk के रूप में सामने आते हैं। यदि हम इन सभी चीज़ों पर अगर ध्यान देते हैं, लैक्टेटिंग फेज़ में एक माँ ध्यान देती है तो निश्चित रूप से वो इन रिस्क से बच सकती है, उसके शरीर में कंप्लीट न्यूट्रिशन पहुंचेगा और जब कंप्लीट न्यूट्रिशन पहुंचेगा तो Lactating Mother भी हेल्दी रहेगी और मिल्क, हेल्दी मिल्क का प्रोडक्शन करेगी quality wise and quantity wise, जिससे कि जो उसका बेबी है वो जब तक माँ के दूध पे पल रहा है वो बहुत हेल्दी होगा। हम्म, तो मेरे ख्याल से आप सबको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। यदि किसी भी बच्चे की कोई क्वेरी हो तो आप चैट बॉक्स में डाल सकते हैं और इसके साथ ही साथ मुझे पर्सनली कांटेक्ट भी कर सकते हैं। Thank you.